Hello friends, welcome to study stage. तो आज हम लोग lcm और hcf निकालना सीखेंगे, यानी दोनों जो है हम इसी वीडियो में निकालना सीखेंगे। तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा, जिससे कि आपको lcm और hcf दोनों एक साथ सीख जाएं इस वीडियो में। तो सबसे पहले समझते हैं कि lcm का मतलब क्या होता है। इंग्लिश में अगर बोले तो लीस्ट कॉमन मल्टीपल बोलते हैं इसे, lcm का मतलब होता है, और हिंदी में लघुत्तम समापवर्तक होता है, ठीक। और hcf का जो इंग्लिश में होता है वो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, और हिंदी में जो है महत्तम समापवर्तक बोलते हैं। तो हमने पहले हम जो है lcm निकालते हैं। तो हमने पहला क्वेश्चन ले लिया है lcm का, 40, 48 और 15 का lcm निकालना है। इसके बाद फिर हम hcf पे आएंगे, इसी वीडियो में सीखेंगे। तो चलिए ये जो पहला क्वेश्चन है इसका हम lcm निकालते हैं। तो क्वेश्चन है 40, 48 और 15 है। तो सबसे पहले हमें क्या कर लेना है, तो नीचे की तरफ हमें एक लाइन ले लेना है, ऐसे एक लाइन ले लेंगे, ठीक। और फिर ऊपर के इधर की तरफ एक लाइन ले लेंगे, इस साइड में एक हम ऐसा लाइन ले लेंगे। फिर जो नंबर रहेगा नंबर इसमें हम लिख देंगे, नंबर क्या है, 40 है, 48 है और 15 है, ठीक। चलिए इसका जो है हम अब lcm निकालते हैं, ठीक। तो lcm निकालने के लिए हमें क्या करना होगा, तो पहले हम सबसे छोटी संख्या से लगाएंगे, जो संख्या मतलब जो एक भी संख्या कटता हो तो हम काट देंगे। तो पहले छोटी संख्या दो से देखिए, दो से लगने वाला इसमें भी दो से लग जाएगा, इसमें भी दो से लग जाएगा, इसमें दो से लग, नहीं लगेगा कोई बात नहीं, लेकिन इसमें तो लग रहा है तो हम दो से लगाएंगे। यानी सब पहले आपको स्टार्ट करना है सबसे छोटी संख्या से। तो देखिए दो से लगाएंगे तो चालीस कितनी बार में कटेगा, बीस बार में, यानी बीस दूना चालीस। अड़तालीस जो कितनी बार में कटेगा तो चौबीस दूना अड़तालीस दो से कटेगा। इसी प्रकार हमें करना है। पंद्रह तो दो से नहीं कटने वाला, इसमें भाग नहीं लगेगा, तो जो संख्या में नहीं लगेगा जो संख्या जैसा है बिल्कुल वैसा हम लिख देंगे। फिर उसके बाद हमें क्या करना है, तो इसके बाद हमें फिर ऐसे लाइन लेना है। फिर देखिए इसमें भी फिर दो से लगने वाला, बीस में और चौबीस में लगने वाला, जब तक हम करते रहेंगे तब तक एक संख्या भी लगेगा तब भी हम लगाते रहेंगे। तो बीस है तो कितनी बार में कटेगा ये, दस बार में कटेगा, दस दूना बीस। चौबीस कितनी बार में कटेगा तो चौबीस कटेगा बारह बार में, बारह दूना चौबीस। पंद्रह नहीं कटेगा, जो नहीं कटेगा बिल्कुल उसको हम ऐसे लिख के छोड़ देंगे। फिर यहाँ पे क्या है, फिर इसमें लगने वाला है दो से, तो दो से लगाएंगे, पांच दूना दस, छह दूना बारह, पंद्रह नहीं लगेगा तो पंद्रह वैसे लिख देंगे। फिर एक संख्या देखिए पांच दो से नहीं कटेगा, पंद्रह दो से नहीं कटेगा, लेकिन यहाँ पे छह अभी भी लगने वाला है दो से, तो अभी भी हम दो से ही लगाएंगे, ठीक। तो दो से लगाइए तो पांच नहीं कटेगा तो पांच छह कटने वाला है, तो कितनी बार में तीन दूना छह, छह जो है दो से तीन बार में कटेगा, पंद्रह नहीं कटने वाला है तो छोड़ देंगे। अब जो है इन तीनों में दो से कोई भी संख्या कटने वाला है ही नहीं, तो क्या लगाएंगे, दो से जो ऊपर कोई संख्या है तीन, और तीन से भी कटने वाला है एक, ये भी कट जाएगा और पंद्रह भी कट जाएगा, पांच नहीं कटेगा लेकिन दोनों कट रहा है तो तीन से ही लगाएंगे हम। तीन से लगाएंगे तो कितनी बार में कटेगा, पांच नहीं कटेगा तो पांच का पांच लिख देंगे, तीन कटेगा, तीन कम तीन, एक बार में यहाँ पे ये कट रहा है, ठीक। फिर इसके बाद पंद्रह है, पंद्रह कितनी बार में कटेगा? पाँच बार में, तीन पचे पंद्रह, तो बिल्कुल एकदम लगा देंगे। फिर यहाँ पे देखिए क्या क्या आ गया, पाँच एक पाँच। हमें जब तक ये करते रहना जब तक हमारा लास्ट में एक एक ना आ जाए। तो यहाँ पे पाँच से लगने वाला है दो, तो पाँच से लगा देंगे। एक बार में पाँच एकम पाँच, एक तो है एक, पाँच एकम पाँच एक बार में, यानी फाइनली जो है हमारा यहाँ पे एक एक आ गया। तो यहाँ पे हमारा ये lcm समाप्त हो चुका है। अब जो जिस जिस संख्या से हम लगाए हैं उस संख्या का क्या कर देंगे, तो हम गुना कर देंगे, आपस में गुना कर देंगे। तो यहाँ पे कौन कौन सी संख्या है, दो गुने दो गुने दो, चार बार दो है तो गुना कीजिए, दो गुने दो गुने दो गुने दो, फिर तीन गुने पाँच, फिर तीन गुने पाँच। इस प्रकार करने के बाद फिर हम इन सबका आपस में क्या कर देंगे, तो गुना कर देंगे। तो गुना कीजिए, दो दूना चार गुना करेंगे, फिर चार दूना आठ, फिर आठ दूना सोलह, और सोलह तिया अड़तालीस, सोलह में तीन से गुना करेंगे तो अड़तालीस हो जाएगा, और अड़तालीस में पाँच से करेंगे तो अड़तालीस पंचे, यानी अड़तालीस में पाँच से करेंगे तो दो सौ चालीस आएगा। तो यही दो सौ चालीस हमारा जो है lcm हो गया। यानी ये 240 जो हुआ सबसे ऐसा सबसे छोटा नंबर है जो इन तीनों के गुणनखंड में आएगा, यानी तीनों के गुना में आएगा, तीनों के मानिए जैसे कि पहाड़े में आएगा, सबसे छोटा नंबर हुआ तो तीनों में आपस में क्या है तो कॉमन है, ठीक। तो यही हमारा lcm हो गया और इसी प्रकार हम lcm निकालते हैं। तो चलिए I hope आपको ये समझ में आ गया होगा कि lcm कैसे निकालते हैं। तो चलिए एक और हम आपको दो डिजिट का नंबर का lcm निकाल के बता देते हैं, फिर उसके बाद हम hcf निकालना सीखेंगे। तो यहाँ पे हम संख्या ले ले रहे हैं बारह और एक अठारह, यानी ये दो डिजिट का है, इसका आपस में आपको निकाल देते हैं जिससे कि आपको और अच्छे से समझ में आ जाए। तो ये दो से लगने वाला है स्टार्टिंग में, तो दो से लगाएंगे छह दूना बारह, फिर नौ भी लगे, अठारह भी लगेगा तो नौ दूना अठारह, नौ बार में कट जाएगा। इसमें एक संख्या लगने वाला है दो से, तो जो एक भी संख्या लगने वाला होगा तो हम लगाएंगे। दो से लगाएंगे तो तीन दूना छह, नौ नहीं लगने वाला तो नौ, यहीं पे जैसा कहता है यहाँ पे अब तीन से लगाएंगे, क्योंकि तीन भी तीन से कट जाएगा, नौ भी तीन से कट जाएगा, तीन एकम तीन और नौ कितने बार में कटेगा, तीन बार में, तीन तिहाई नौ। फिर यहाँ पे हम एक संख्या तीन बचा तो फिर तीन से लगाएंगे, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, यानी एक एक बच गया हमारा। तो यहाँ पे एक एक फाइनली आएगा, तो यहाँ पे हमारा ये समाप्त हो चुका है। आपस में इन सबका क्या कर देंगे तो गुना कर देंगे, तो गुना कीजिए, तीन दूना तीन, तीन में तीन से करेंगे तीन तिहाई नौ, नौ दूना अठारह, अठारह दूना छत्तीस, यानी इन सबको गुना करने के बाद हमारा कितना आया तो छत्तीस आया। ये जो छत्तीस है ये दोनों में सबसे मतलब ये बारह और अठारह में सबसे ऐसा छोटा नंबर है तो दोनों में आपस में क्या है तो कॉमन है। बारह तिया छत्तीस, अठारह दूना छत्तीस, देख रहे हैं कॉमन है कि नहीं, और सबसे छोटा ये संख्या है छत्तीस, इन दोनों का कॉमन संख्या है। तो इसी प्रकार हम lcm निकालते हैं। तो चलिए अब हम hcf निकालना सीखते हैं bhag vidhi se। lcm भी था तो ये bhag vidhi se ही था। चलिए hcf निकालते हैं। तो यहाँ पे हमने पहला क्वेश्चन ले लिया है hcf का कि तीस बयालीस का hcf निकालना है, वो भी bhag vidhi se हमें hcf निकालना है तीस और बयालीस का। तो जैसे हम भाग बनाते हैं बिल्कुल उसी प्रकार हमें करना है। तो दोनों तरफ जो है हम ऐसा एक लाइन ले लेंगे, ठीक, लाइन लेने के बाद जो सबसे बड़ा नंबर होगा उसको हम अंदर लिखेंगे। तो तीस और बयालीस में सबसे बड़ा नंबर कौन है? बयालीस है, यानी फोर्टी टू है, तो इसको हम अंदर लिख दिए। फिर सबसे छोटा नंबर को बाहर, यानी बड़ा नंबर में हम छोटा नंबर से भाग देते हैं। चलिए भाग दीजिए, यानी बयालीस में हम तीस से भाग देंगे तो इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए बयालीस से। तो तीस में हम कितना से लगाएंगे जो बयालीस आ जाए, तो एक बार में ही करेंगे, यानी तीस से कम तीस, दो बार में करेंगे तो साठ हो जाएगा, जो कि इससे ज्यादा हो जाएगा, तो हमें ज्यादा लेना नहीं है क्या। फिर से क्या करते हैं, इतना करने का तो घटाते हैं, तो घटाइए, दो में से जीरो जाएगा तो कितना बचेगा हमारा, दो बचेगा, चार में से तीन जाएगा तो एक बचेगा। फिर जो है इसको ऐसे ही कर देंगे। फिर ये जिससे लगाए थे स्टार्टिंग में हम, तो इस तीस को जो है हम इसमें लिख देंगे, ठीक। तो इसी प्रकार हमें करना है। चलिए तीस को लिख दिए। फिर अब जो है तीस में हमें बारह से भाग देना है, तो कितनी बार में ये लगेगा, बारह दूना चौबीस, बारह तिया छत्तीस, लेकिन तीन बार में ज्यादा हो जा रहा है, लेकिन हमें ज्यादा नहीं ले जाना है, दो बार में ही लगाएंगे, बारह दूना चौबीस। चलिए इतना कर दिए। फिर से क्या करते हैं, तो हम घटाते हैं, तो घटाइए, जीरो में से चार जाएगा तो एकदम नहीं जाएगा, बगल वाले से हासिल लेंगे दस हो जाएगा, दस में से चार जाएगा तो कितना बचेगा, छह बचेगा। यहाँ पे ये कट जाएगा क्योंकि एक हासिल ले लिए थे तो कट गया। फिर यहाँ पे हमारा छह जैसा है तैसा बिल्कुल है, और जिससे फिर इससे पिछले वाले में लगाए थे बारह से लगाए थे, तो बारह को हम यहाँ पे लिख देंगे, ठीक। तो चलिए बारह में कितना से भाग देना, छह से भाग देना, तो भाग दीजिए, छह दूना बारह, यानी दो बार में यहाँ पे ये कट जा रहा है बारह। तो फाइनली हमारा यहाँ पे ये कट चुका, मतलब जब तक हमें भाग करते रहना है कि ये पूरा कट ना जाए, जब कट जाएगा तो हमें छोड़ देना है। तो यहीं पे अब लास्ट में जिससे लगाए थे उस वही हमारा hcf हो जाएगा। तो छह से हम लगाए थे, छह से क्योंकि ये पूरा पूरा कट गया था, छह से लगाए थे तो यही हमारा hcf हो जाएगा, ठीक, यानी hcf is equal to छह। तो लास्ट में जिससे लगाएंगे वही हमारा hcf हो जाएगा। तो इसी प्रकार हम hcf बनाएंगे। चलिए एक और क्वेश्चन ले लेते हैं और उसको समझ लेते हैं फिर। तो यहाँ पे हमने दूसरा क्वेश्चन ले लिया है कि नब्बे और एक सौ छब्बीस का hcf निकालना है। क्या hcf निकालना है bhag vidhi se, तो क्या करेंगे, जो सबसे बड़ा नंबर है उसको हम अंदर लिखेंगे, एक सौ छब्बीस बड़ा नंबर है इन दोनों में, तो इन दोनों को अंदर लिखेंगे और इस प्रकार कर देंगे तो ये अंदर हो गया। फिर हमें नब्बे से भाग देना है तो नब्बे से लगाएंगे, तो लगाइए नब्बे में अब कितना से हम गुना करें जो एक सौ छब्बीस आ जाए या फिर इसके आसपास हो, तो, तो नब्बे एकम नब्बे एक बार में ही करेंगे, अगर दो बार में करेंगे तो नौ दूना अठारह यानी एक सौ अस्सी हो जाएगा। तो यहाँ पे एक बार में लगाएंगे नब्बे एकम नब्बे। फिर क्या करते हैं तो घटाते हैं, तो घटाइए, छह में से जीरो जाएगा छह, बारह दो में से नौ नहीं जाएगा तो हासिल लेंगे तो बारह हो जाएगा, बारह में से नौ जाएगा तो बचेगा यहाँ पे तीन। फिर जो है हम इस वाले संख्या को यहाँ पे लिखेंगे, छत्तीस है तो छत्तीस, सॉरी नब्बे है तो यहाँ पे हम नब्बे लिखेंगे, नब्बे है। अब हमें नब्बे में छत्तीस से भाग देना है, ठीक। तो छत्तीस में हम कितना से गुना करें जो नब्बे आ जाए या फिर नब्बे के आसपास हो, तो छत्तीस गुना बहत्तर, और तीन बार में करेंगे ना तो सौ प्लस हो जाएगा, जो कि इससे ज्यादा हो जाएगा, तो दो बार में करेंगे छत्तीस दूना बहत्तर। फिर क्या करेंगे तो घटाएंगे, तो घटाइए ज़ीरो में से दो नहीं जाएगा, हासिल लेंगे, दस में से दो गया तो आठ बचेगा। यहाँ पे नौ था, यहाँ पे एक आठ बचा, आठ में से सात बचेगा तो आठ में से सात जाएगा तो एक बचेगा। फिर हम इस छत्तीस को यहाँ पे लिखेंगे। मतलब यही प्रोसेस है HCF बनाने का। बिल्कुल यही प्रोसेस को समझते चलिए, आपका जो है आपको जो है हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाएगा। तो अब हमें छत्तीस में कितना से भाग देना तो अठारह से भाग देना तो भाग दीजिए, अठारह दूना छत्तीस, बिल्कुल यहाँ पे दो बार में छत्तीस आ जा रहा है और ये पूरा पूरा कट भी गया। हमें तब तक करते रहना है भाग के जब तक पूरा लास्ट में कट ना जाए। और जो कटा है लास्ट में जिससे भाग दिए थे वही हमारा hcf हो जाता है। तो अठारह से हम लगाए थे तो अठारह हमारा hcf हो जाएगा, यानी hcf इक्वल टू कितना हो जाएगा तो ये तीन। तो इसी प्रकार हम hcf बनाते हैं, दो नंबर, तीन नंबर, जितना नंबर का बनाना हो बना सकते हैं। तो I hope आपको hcf और lcm इसी वीडियो में बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा और समझ में आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.